दोस्तों स्वागत आप सब करें आज साओ्थ अफ्रीका और इंडिया के बीच में सएकंड और डी ऐ मैच खेल आएगा जो कि स्टार्ट होगा 21 जन्वरी को दो बजे, यहां पर हम बात करएंगे इस मैच के बारे में हम देर सारा पैसा जीज सकें तो गाइस यहाँ पर हम बात करेंगे इस मैच की लेकिन पिछले मैच का पहले थोड़ा सा देख लेते हैं लास्ट मैच पूरा अनेक्सपेक्टिड मैच हुआ आपने देखा बिग बैश लीग में हमने हर एक मैच में धेर सारा पैसा कमाया है होगा और इसी वजे से इंडिया भी मैच हार गई लेकिन यहां पर इस मैच में क्या होगा एक कौन से बैट्स में रन बनाने वाले हैं और कौन से बॉलर सिविकेट लिखा ले वाले हैं तो अगर आपको अच्छी टीम बनानी है ना तो ये वीडियो पूरा देख डालिए और भाई जिल लोगों ने चला को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है अभी तो इंडिया के में चल रहे हैं और PSL में हम लोग बिग बैश लिख की दरा अच्छा खासा पैसा चापने वाले हैं तो करिए क्या नीचे सब्सक्राइब को बटन है जल्दी से दबादो या सोचो मत जल्दी दबादो और आपको पता है टोस के पहले तो मैं आपको फाइनल टीम दे नहीं सकता तो फाइन टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है आप जल्दी जाईए और उस लिंक से जाकर करें फैंटेसी क्रिकेट गुरू टेलीग्राम चैनल जोईन कर लीजिए लगभग छेलाक लोग जुड़व में है और आप भी जुड़ जाईए याद रखना बिल्यू टिक है चैनल पर फैंटेसी क्रिकेट गुरू वेरिफाइड चैनल है वही जोईन करना है उसके लाव जोईन मत कर लेना तो बात कर लाते हैं मैच के बारे में तो गाई सबसे पहले तो आप मुझे थोड़ा सा सपोर्ट करने के लिए इंडिया को सपोर्ट करने के लिए ये तो लाइक का साथ अफ्रिका जीत गई हो लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है इस मैच को इंडिया जीतने वाला है क्यों जीतने वाला है मैं आपको दिखाऊंगा लेकिन उसके पहले आपको बदा दो जिस भाई ने अभी तक माई 11 सरकल एप को साइन अप नहीं किया है इस वीडियो को दे इस पर 20% एक्ष्ट्रा कैश मिल रहा है और क्या चाहिए सिर्फ यही नहीं जैसे मैं आपको बोल रहा हूं कि इंडिया मैं जीतने वाला है अगर इंडिया इस मैच को जीतता है तो जो आप अमाउंट जीत रहे हो माउंट डबल हो जाएगा मालो आप अगर पांच जार में तो आपको पांच गुना कैश मिलता है head to head खेलने पर इतने सारे बैली फीट है तो जीस भाइन अभी तक sign up नहीं किया है इस वीडियो को देखने के बाद समसे पला है काम यह करना कि मैलो चरकल आपको sign up कर लेना link comment शक्रिक्शन और description में है अब गाइस ग्राउंड के ब बैटिंग के लिए है और एक चीज में आपको ओ लिए थी कि इस प्रस को यहां पर कुछ भी नहीं है आप नहीं देखा चैहल जैसे बॉलर्स को विकेट नहीं मिले इस पिनर्स को तो वही चीज़ा है इस मैच में भी लाग होंगी हाला कि पिछले मैच के तॉस के टाइप टेंबा बहुमा ने कहा था कि विकेट बाद में थोड़ी सिलो होगी तो बाद में सिलो हुई भी और कैशाओ महाराज एड़न मारकरम और आपके तब शम्शी को विकेट भी मिले लेकिन पहली इनिंग में कुछ नहीं था ठीक है तो ऐसा ही इस बार भी होगा अच्छी खा जा होता है कि कितना स्कोर बनेगा उसके विकेट गिरेंगे उसके लेकिन पहले इनिंग में सारी सारी विकेट को मिले सिवाए एक कर अब guys यहाँ पर आप देख लेगते हैं पिझ्ले 4 matches में, एक तालिस विं कित प्एसर्स को मिले हैं, मतलब कि double से भी जादा विकेट को मिल रहे हैं, अब guys हम बात कर लें, head to head के बारे में, यहां से, यहां से आपको अंदाजा कि कौन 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 से प्लेयर हो जो हैड टो हैड में रेगुलर पहुंग कर रहे हैं आपकी टीम में होने चाहिए लास्ट मैच में मैं आपको बना तक कि धवन और कोली यह दो असे प्लेयर हैं इंडिया की तरफ से जो हमेशा रन बनाते हैं साथ अफरिका के गएंस्ट और हमने टीम म से दिखोगे तो आपको रन में वही दिखेंगे आपके कोली और दवन इधर से ठीक है कोली और आपको दवन यहां पर रेगुलर पहुंग करते हूं दिखेंगे और आज भी उम्मीद है कि यह दोनों प्लेयर अच्छे खासे रन बनाने वाले हैं इनके साथ में एक एड़ से मेरे यह तीन प्लेयर हो गए इधर से डिकॉप को मैं फिर से टीम में रखूँगा ठीक है वाले पिछले मैच में सैंच्छी ने वार पाया है लेकिन सबसे टॉप के प्लेयर है अब यह बहुमा और डेसन इनको रखना है नहीं रखना है पिछले मैच में दोनों ने करते हैं तो यह अच्छे हो सकते हैं लास्ट मैं आपको वह था कि अगर आप गेलना चाहते हो जीतना चाहते हो था बहुमा और डेसन को ज़रू ट्राइ करना तो जिन लोगों ने इनको ट्राइ किया उन्होंने अच्छा फासा ग्राइडिंग में विंदी किया इधर से करते हैं इसके अलावा चहल भी हमेंशा विकेट निगालते हैं साउथ अफरिका के गएंस थाले कि पिछले मैच में विकेट लेस रहे थे वह इसलिए रहे थे क्योंकि पिछ जो है उनको सपोर्ट नहीं कर रही थी अब गाइस आगे हम देख लेते हैं यहाँ पर मैच प्र किसे यह आउसर कर देता आउपको फिरी में दहजार मिलते हैं तो पहला कोश्चन है कि आज वराट कोली कितने बनाएंगे उनको आउट को कर रहा है तो आप अंदर रहा है कि यहार कितने बना सकते हैं कौन आउट कर सकता है लेकिन पहले दूसरे कोश्चन सुन लीजेगा जो आगे आ रहा है जब आप कमेंट सेक्शन में जाकर के दोनों कुश्चन के आंसर कर दीजेगा अब बात करें यहां पर हम प्लेंग लेओन की तो इसमें आप देखोगे शिकरदवन केल राहुल आपनी करेंगे उसके बाद आपके वराट को ली आईया रिशापवांत ग अब इस टीम में से हमारी टीम में कौनकों से प्लेर होने चाहिए तो मैं लास्ट मैंच की तरह फिर से टॉप 3 के साथ जाओंगा इधर से आपके पास आईयर है पंत वंकटेश है पिछले में जो बॉलिंग नहीं कराए गई तो इसलिए मैंने टीम में नहीं लिया था अब इस मेरे इसाब से जब या लास्ट मेंच में टीम इतनी बुड़ी फसी पड़ी थी एक बहुत बड़ी पार्ट टैशिप हो रही थी डेर्डसों के उपर की जब नहीं कराए गई तो मेरी इसाब से इन बॉलिंग बहुत कम चांसे करा लिए तो आप यहां से इन दोनों में से किसी को पिक कर सकते हो खासतर पर रिशाब पंथ एक अच्छे ऑप्शन है अगर आप लेना चाहते हो चौते बट्समें के लिए अब बॉलिंग मैं एक बार फिर से ठाकुर के साथ जाओंगा पिछले पंच विकेट लेस रहे थे मैं फिर जस्पर दुम्रा के साथ जाओ जाओंगा और हो सकता है मैं एक बार फिर से आपके चहल के साथ चले जाओंगो चहल और आपके भवनेश्वर इन दोनों में से मैं कंफ्यूज हूँ किसके साथ जाओंगा जो भी होगा जिसके साथ भी जाओंगा मैं आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा तो इसलिए बो साथ के लड़े हैं प्लेयास के साथ अफ्रिका एगेंस फॉर्म के बारे मैं प्लेयर's के इस ग्राउड पर खेले हैं मैरा आपको बला था चैन कर रहे हैं और अच्छा क्या और इस टीम के अच्छा कर रहे हैं तो उफीद है इस यसकी मारें घंट disfrag बात रह लेकिने अगली मेंस तो भाइन को उब्याइस बात है। तो में इनको टीम में लेने वाला हूं उसके बाद आएर का कुछ खास अभी तक परफोर्मस नहां नहीं रहा है रिसेंट के मैंच में फ्लॉप ही चल रहे हैं अब उसके बाद रिशाप पंत का पिछले मैच छूर दो यह घजब के फूम में है ठीक है अब आगे हम बात के ल इन से बॉलिंग ना कराई जाए आप इनको टीम में नहीं नहीं तो ज्यादा अच्छा है स्मॉल लिग में जस्पर दूरा दो विकेट और हमेशा दो दो विकेट निकाल रहे है इस टीम के आगें तो पिछली मैच में वही किया और उम्मीद है इस मैच में एक बार फिर से साथ अफरिका के एक मेच में चार विकेट ले भी चुके हैं यह भूल जाईए यह हमेशा नहीं बनाएंगे ठाको लेकिन विकेट जो है वह आपके लिए इंपॉर्डन होगा चैहर पिछले मैच में विकेट लेज रहते हैं लेकिन यह सब से जाधा विकेट लेने वाले ब कि यह दोनों प्लेयर कितने ही इंपॉर्डन हो जाते हैं साथ अफरिका के अगेंस केल राउन ने ज्यादा मैच खेले नहीं है और ज्यादा भी नहीं बना है सिर्फ 19 का अवरेज है अफरिका के अगेंस तो इस चीज़ को देखते हुए आप इनको ड्रॉप करने का रिस्क ले पाते हैं एक मैच में चेहल ने आठ मेच में बीच विकट ली है लास्ट में विकट नहीं मिला फिर भी आठ मेच में बीच विकट तो चेहल एक इंपॉर्डन प्लेयर है अगर इनको थोड़ी बहुत हैल्प मिल जाती है फिच्छ से दो अब गैस अफ्रीका की होंगे उन्टेन दिखो के जन्रमन मलन है टेंपा वह हुमा है एडन महाराक है डसन है डेविड मिलर है फिर यहां पर आप आओगे एंडले पहल को केश्व महाराज मारको जैंसे तबरें शमसी और लोंगी अंगेडी पिछले मैच में रबाड़ा नहीं के लिए उनकी जग को टीम में रखूंगा यहीं मैं स्मॉल लिग की बात कर रहा होता हूं जब भी मैं टीम बनाने की बात कर रहा होता हूं तो मैं दो मेंबर तीन मेंबर चार मेंबर की बात कर रहा हूं तो मैं गर आपको बनारी है तो मैं लाइव आता हूं मैस से एक गंटे पहले आदे को ले लिया उसके बाद मैं जाने मन मलन को फिर से लोगा जाने मन मलन आप चाहो तो recent जो खल के match परोमिस किया टेमबा बॉहumा ने उसको देखते हुए टेमबा बॉहumा के साथ जा सकता है बट मैं मलन के साथ जाउँगा क्योंकि एक अच्छा प्लेयर है और अभी जो कल ICC ने ODI टीम आफ दा इयर रिलीस किया है उस टीम में ऑपनर जाने मन मलन को ICC ने बनाया है तो आप सोच सकते हो कि कितना इंपोर्टन है ODI का जाने मन मलन आप टेंबो बामों को ले सकते हो मैं एडन मारक में पर साथ फिर से जाओंगा क्योंकि ऐस मैं इन टीनों के साथ एक बार फिर से जाओंगा अब उसके बाद बॉलिंग में मैं एंगिडी के साथ जाओंगा और आल राउंडर में यहां से मैं किसी को पिकनिक करूंगा तबरेश शमसी केशव माराज और मारको जैंसान हाँ आप थोड़ा से डिफरेंशिल करने के लि इस टीम क्या इंडिया क्या गजब का चल रहा है इस ग्राउंड पर ठीक ठाक है उतना अच्छा नहीं है अब टेम बाव में रिसेंट फॉर्म इनका आप देखो को तो पिछले दो मैचों को छोड़ करके कुछ खास इन्होंने किया नहीं है और कि इंडिया क्या कि इस तो खेलर में विकेट निकालते हैं अब रन उतने ज्यादा बना नहीं रहे है अगर आपको एक अच्छा बैसमें चाहिए तो आप अप अध्यम मेराक की जगह पर डसन या फिर आप बहुमा को ले सकते हो लेकिन जाने में में बलन को ड्रॉप करना मेरे लिए थोड़ा सा सकते हो क्योंकि यह आयो गयो रहा में और इनकी बैटिंग आती है लास्ट की चालीस अवर के बाद जुबहर हमजा खेलेंगे नहीं और उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर वैने पहले खेलेंगे नहीं पिरिटोरियस यह भी शायद ना खेले एंडर पहले हो हमेशा की इनको विकेट नहीं मिल रहा अब ले सकते हैं हाले कि रिस्की होगा क्योंकि इस पीच पर कुछ हास है नहीं लेकिन अगर साउथ अफरिका बाद में वोलिंग कराता है पिछले मैंच की तरह तो आप इंको ट्राइ कर सकते हो कैश्व महराज एक विकेट और लूंगी एंग इस मैचों के दो मेंगेट नेकाले और इंगिडी कर भी अच्छा रहे है तो यह हो गई साउथ अफरिका के प्लेयर्स की बात अब साउथ अफरिका के प्लेयर्स का यहां पर वह मेंच देख लिए इंडिया का अगेंस डिकॉग तो यह चीज़ को देखते हो आप मार करम की जगहा पर वह मा या फिर आप डसन को ले सकते हो तो अब उसका आप देखिए बॉलिंग में आपके पहली को आए हो आठ मैचों में च्छा विकेट एक सो पच्छीस रंड तो इनका अवरेज पच्छीस का है बैटिंग में इस से इनका कवर अप हो जाता है अधर्वाइस बॉलिंग में कुछ उतना अच्छा पॉमस नहीं है अच्छा पॉमस आपके पांच मैचों में दस विकेट ठीक है तो यह भी बास साथ अफ्रिका के प्लियर्स के इंडिया के अगेंस्ट आप आगे आपका सेकंड गीव कोस्ट किसको मिलेगा क्या लगा करके अगर आपका सही डिकेट के बारे में तो चैंजी नहीं होंगे मैं पिछले मैं't की तरह ही इसमें भी इस नहीं बनाने वाला हूं विकेट कीपर मेरे डिकॉक और आपके लोकेश रावल होंगे बाइलों सिर्कल की जो मेरे टीम बनाई हुई है इसमें बैटिंग में मैं एक बार फिर से सहम तीच चार बैट्समन के साथ जाओंगा मलन है शिकर है ब्राट है और अब जैसे आपको बोल रहा हूं अगर आपको अगर इंडिया पहले बॉलिंग कराता है तो मैं चहल की जगह पर बहुने शिर्कुमार के साथ जा सकता हूं यह बात याद रखना और यह आपको कब पता चलेगा जब आप टेलिग्राम जोइन कर चुके होंगे तो जिस बाई ने अभी तक टेलिग्राम जोइन नहीं किया अभी की है आभी डिस्क्रिप्शन बजा ओ टेलिग्राम के लिंक से जाकर कि सीधा टेलिग्राम刃 जोइन कर लो एकदम फिर्याब सब कुछ फिरे मिलता है टेलिग्राम पर ठीक है तो अमीद आफ़ चयाँ जोब करेंगे अब को साइनब नहीं किया आपको पांस गुना कह है चाहिए तो जाव मैलेंस अकल आपको साइन अप कर लो नीचे कमेंट सेक्स्री में लिंक दे रखका है तो मिलते हैं टेलेग्राम पर बेस्ट आफ लाग्स